जैन बच्चों आप teacher बनना चाहते हैं, कॉम आपने भरा, लेकिन ये हम confusion में रहते हैं, कहाँ से तयारी करें, कैसे तयारी करें, कहाँ हमें basic मिलेगा, कहाँ advance मिलेगा, notes हमें मिलेगे की नहीं मिलेगे, practice हमारी कैसे होगी, और कहाँ से करें, कितना करें, तो इन सारी समस्याओं को देखते हुए ही टीचर से कैट में आपके लेके आया है लक्ष फांडेशन बैच जहां बेसिक से लेकरके एडवांस तक आपको सब्जेक्स कराया जाएगा साथ ही साथ आपको मोस्मीन मिलते हैं अस्टडी मैडेरियल मिलता है और सबसे बड़ी विसेश बाग प्रैक्टिस के लिए ठेर सारे आपको कुश्ण्स मिलते हैं जिससे कि आपकी तैयारी मुकमल हो सके तो जॉइन करें लक्ष फांडेशन बैच तॉल करके चियानवे अठा जनवरी में परिच्छा करा सकते हैं लेकि सेंटर को लेकर करके मारा मारी है जैसा कि देखरें पीसे स्काराय को लेकर करके आप सबzhेतर पता ही कहां से क्या होरा है तो बस ये कहना है कल हम लोग कई बार आयो गए कई बार धरना पदरसन हुआ तो आपका देखे कि सदद से भी आये कहीं नähän कहीं देखें दवाव बनता है ठीक है कोई काम तो होना ही है आज नहीं होगाWow सो नहीं होगा ऑदा आफ़ु REALLY होगा हो देखें को नई मतलब दो बाते हैं कि अगर अपरैल मई में परिच्छा हो सकती है तो जो नए बच्चे हैं उनकी मांग भी जाए जाए कहीं न कहीं जब आप दिसंबर जनवरी में परिच्छा करा रहा है देट आप एक देद है तो ठीक है तो पुरानी भरती को करा लिया जाए ले लिया जाए तो कोई बड़ी बात है मतलब कोई मुस्किल बात नहीं है अगर मंसा हुई तब अगर मंसा साफ हुई तब तो इन ही सारी बातों को ले करके कि डेट क्लियर हो क्योंकि पिछली बार जब हम लोग गए थे आयोग पे जो आपको डारेक्ट भी वहांस दिखा आया था फिर जो सची महोद हैं मालविये सर और उनकी बात भी आप लोगों को सुनाए थे तो नहीं बुला था कि सप्टेंबर के लास्ट तक आपका क्या है केलेंडर आ जाएगा और विस्वर ने चाहा तो दिसंबर तक परिच्छा हो जाएगी ठीक है तो तीन बात है और अध्यक्ष आ जाएंगे इसी महीन है यानि सप्टेंबर में तो एक बात तो उनकी सही निकली कि अध्यक्ष महोदिया आ गई भै उन्होंने ज्वाइन कर लिया वित नियंतरक भी आ गए ठीक है परिच्छा नियंतरक भी आ गए तो ऐसी मतलब कोई ऐसा बड़ा पद नहीं कह सकते हैं कि जिसके बिना काम नहीं चल सकता हाँ वित नियंतरक और परिच्छा नियंतरक दोनों बड़े अध्यक्ष तीनों बड़े इंपोर्टेंट थे आपके तो वो सब आ गए तो अब मामला हिला वाली का हो रहा है क्या सेंटर को ले करके भै क्यों बड़े सारे निय में जेने से क्या होता पेपर लीक की संभावना जादा रहती लेकिन एक तरफ क्या कहें सरकारी बीढ़ हो लाकर अब इस विध्याले को बड़े कर दिया एक काम जरूर करना है तो आयोग पे कल फिर से आपका धरना परदर्सन है आपका तो एक बार जितने भी आसपास हैं आप लोग यहां तो आप लोग कमेंट करते हैं यहां तो बड़ा उत्साह दिखाते हैं कई बार आप हमें भी डाट देते हैं ठीक है लेकिन जब असली लड हमारी लड़ाई और लड़ दे जो बात में हमेशा आई काता हूं कई बार का चुकाओं कि सब चाहते हैं कि भगत सिंग पैदा तो हो लेकिन सर मेरे Likeomics आप बन जाए ना आसपास वाले को दूसरा बन जाए ना हम ना भगत सिंग मेरे घर में कोई We can make it proactive को भगत सिंग पॉम बराया है TGT PGT को ले करके लेकिन जहां तक दबाव बनाने की बात आती है तो हां पहले तो पचासे साथ लोग पहुंचते थे लेकिन लास्ट टाइम में कम से कम पांच छे सो लोग पहुंचे तो इसका एक बहुत बड़ा महत तो होता है क्योंकि सासन प्रशासन की पहुंचा रहा है तो आदमी को चलो ठीक है भय अभी ठीक है थोड़ा सा और खीचा जा सकता है ऐसे बात रोज नीश पे आ रही है ठीक है आप भी देख रहे हैं मुक्हिमंत्री महोदे भी जो हैं वो अक्सर हर सभा में कहते हैं कि नया योग बन गया इतना आएगा इतनी सीटें आएगी इतनी भड़ती होंगी लेकिन कब सवाल उठता है कब होगा नई वेकेंसी आएगी तो एक डेट तो देना है एक टेंटेटिव डेट तो दिया है जा सकता है कि हर बच्चा जो नयापन भी जरूरी होता है बहुत सारी चीज़ें क्योंकि हर आदमी अम्मानी हर बच्चा जो होता अम्मानी अडानी का बेटा तो है नहीं बहुत कि जिंदगी भर तुपढ़ते रहे माबाप जिंदगी भर पैसा भेजते रहेंगा प्रियाग राज में हो यहीं हो ठीक ह जैसे हमारे यहां आई हैं आब एक बार लेते हैं दो बार तो हमेरे उपर कहते हैं सर कोर्स बेचो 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 बैचो तीन बार करो वो बार करो अरत हम भी क्या करें हमारी भी लिमिटेशन्स है हर चीज़ को चलाने के लिए खर्च की जरुरत होती है माया की हैं कि जब संसाधन रहेंगे नहीं तो हम आपकी मदद कहां कर पाएंगे जब जिन्दा हम रहेंगे तब तो हम आपकी मदद कर पाएंगे और मदद करने का भड़ सक प्रयास किया भी जाता है दूसरी बाते आप लोग जो कहते हैं ठीक है कि भाई ये है उनको तो नेतागिरी चमकाना है ये करना, मतलब ये भी बाते कमेंट में सुनने को मिलती है कई सारे बच्चे कहते हैं तो देखिये क्या है, मैं टीचर हूँ मैंने फॉर्म भरा नहीं है मुझे एक्जाम देना नहीं है मैं नेता तु हूँ नहीm और कहीं भी जाते हैं धर्णा प्रदर्सन देना होता है तो पहले प्रसासन से क्या करना होता अनुमती लेनी होती है या तो मैं क्लास बंद करकर के अनुमती लूँ जा करके भई आपको क्या लेना देना है भई आप टीचर है पढ़ाए अपना कोर्स खतम किये बात खतम करिय लेकिन ये है कि मुफत में तो मच्छड भी नहीं काड़ता हूँ भी बदले में खून पीता है तो उनका भी कहीं न कहीं फाइदा तो होगा योगा तो किनका आप चाहते हैं खाली हमारा फाइदा उनका फाइदा ना हो अगर उन सहीयोग करने से ठीक है, फाइदा होता तो बिलकुल करना चाहिए, और समाजी काम है, तो समाज में एक दूसरे के फाइदे के लिए ही करते हैं, हम काम करें तो आपका फाइदा हो, आप काम करें तो हमारा फाइदा हो, तभी जाकर के समाज आगे बढ़ पाता है, हर चीज को जानता है तो वो हमारी तो हम साथ मेरा सकते हैं रोज क्लास छोड़ करके हम जा करके अनुमती नहीं ले सकते हैं बार बार दौड नहीं सकते हैं कि कफ्तान साहब नहीं है तो आज पता चला थाना अध्यक्ष नहीं है आज वो ने तो उनके लिए जिनको काम वो है उनी को सोभा देता है जो वो काम कर सकते हैं तो कल फिर से युवा मंच द्वारा आपको ठीक है अपील की गई है अपील ही कर सकते हैं मैं भी अपील कर सकता हूँ ठीक है तो ये है उत्तर पर से सिच्छा सेवा चैन आयोग एलन गंज प्रियाग राज दिनांग 15 अक्टूबर 2024 समय प्राता 11 बजे चेर परसन अध्धा छगर तो सीधे बातचीत वारता अपने भर कोसिस तो ये करने है और कोसिस में हमें आपको मेरे हिसाब से मुझे जो लगता है सहयोग करना चाहिए देना चाहिए बाकी चीजों को भूल कर करके क्योंकि एक्जाम सभी कोजिंग जाल को सिच्छक बंदूओं उस तथा परती होगी भाई बहानों से अनुरोध है कि अपने माता पिता के सपनों को साकार करने अपने बहुस को सुरक्षित करने के लिए आप सब अपनी उपस्तिती सुनक्षित करें टीजी टी पीजी टी दो हजार बाइस के विग्यापन म रिक्त पचीस हजार सीटों को जोडा जाए एवं पोर्टल खोल कर सब को मौका दिया जाए तथा परिच्छा तिथी घोसित की जाए ये नहीं कि इसका बहाना करके पोर्टल खोल देंगे तो एक्जाम लेट हो जाएगा एक्जाम वो हो जाएगा डेट एक अनॉंसमेंट क करेंगे लेकिन अपरेल महीने बस बता दें तीक नई भड़ती आएगी तो नई भड़ती कहा तो जारा कि नई भड़ती और आई ये भी ये भी सही बात है कि नई भड़ती आएगा ही आएगा सिच्छा निदे साले ने प्रसासन को रिक्त पदों का बेवरा भेज दिया है कि प्रधाना ध्यापक में कितने हैं, TGT में कितने फ़द खाली है, कि 70 के आसपास, मतलब 20, 22, 21,000 के आसपास TGT में है, 5, 6,000 के आसपास आपका क्या है, PGT में, तो वो निदे सिछा, निदे साले को ये चीज प्राप्त हो गया, उन्होंने प्रशासन को भेज दिया, अब आयोग की बात है, तो बात डिले ना हो, बस चीज़ें को किया जाए, ठीक है, तो आप कोसिस करें, जितने आसपास, इलाहबात, मैं जहां तक जानता हूँ, प्रियाग राज के आसपास, नहीं कुछ तो कम से कम, पचास जार बच्चे होंगे, पचास जार में, बस परसेंट भी अगर पहुँचे, तो बहुत बड़ी बात हो जाती है, और उतना का ही काम होता है, लेकिन बात वही होती है न, कि हम सोचे वो चला जाएगा, वो सोचे वो चला जाएगा ठीक है हम का है जाएब है हम तो इतना बीजी सिड्यूल में दो घंटा तीन घंटा निकाला जा सकता मेरा कौन सा स्वारत है आपने भी पेमेंट की है मान लिए कुछ किया है ऐसे यूटूब पे ही आपको इतनी सारे दी जाती है ठीक है तो उसमें क्या है तो हम आयोग पे जा करके हम डारेक्ट नहीं कर सकते हैं आपके साथ रह सकते हैं साथ खड़े रह सकते हैं और उसमें आप मुझे कभी पीछे नहीं पाएंगे जब भी आप उठा के देख लीजिए मैं पहुंचा हूँ आपका मनोबल बढ़ाने का प्रयास किया हू साथ में रहा हूँ ऐसा है लेकिन आगे तो एक्जाम आपको देना है तो जागरुक आपको होना परेगा सीट विर्दी आपको होना सीट विर्दी आपको चाहिए तो आपको आगे जब तक आप नहीं रहेंगे खाली मेरे अकेले जाने से कुछ नहीं हो सकता इस बात को बे कार नहीं है ठीक है आप खुद जागरूख होगा हमें पीछे पाएंगे तब आप हमें कह सकते हैं लेकिन आप घर पे बैठे रहें बस खाली कमेंट में आ करके उल्टा पुल्टा जो 2-4-10 परसेंट लोग करते हैं ठीक है कब होगा आप तो ऐसे ही बोलते हैं आप तो मैं त है अपने कानों से सुनिए अपनी बात को रखें मेंज़ता रहे नई सीटों में इसकुलों में इतने सीटों मतलब इणस्विवक्त की कमी है कि पढ़ाई की व्वस्था चरम्रा गई इस अब silly दिक्कत कहां आ रही है तो सवाल जबाब तो आपको करना परेगा न और हम लोग तंत रहें तो लोग तंत में सवाल पूछना हमारा अधिकार बनता है लेकिन सही जगह पे आप हमसे सवाल पूछेंगे तो मैं सवाल ना मैं आयोक का ध्यक्ष हूँ मैं BM हूँ CM भी नहीं हूँ भाई ठीक आप हमसे सवाल तो जो हमसे सवाल पूछते हैं कमेंट बॉक्स में आप अगर वहाँ चल करके पूछेंगे तो आपको सटीक जवाब मिलेगा आप जैसे कहते हैं कि सर आपने एनाउंस कर दिया टीचर्स अकैडमी वाले तो दूई साल से करा रहे हैं पर इच्छा भाई ठीक तो हम क्या कर सकते हैं इसमें हाँ कहीं से कुछ सूचना मिलती है तो आप तक पहुँचाने का एक माद्यम जरूर है उमीद की एक किरन आपको जागती है उमीद की किरन एक हमें भी जागती है तो वही कर सकते हैं न जब तक एक्जेक्ट तो वही जो उसकुरसी पे बैठे हुए हैं वही फाइनल डिसीजन ले सकते हैं नेड़ने ले सकते हैं बीच बीच में हर तरक सूचना दी जाती है कि चलो कुछ मनोबल तो बढ़ा रहे यही कर सकते हैं तो उमीद करते हैं कि आप सब लोग कल पहुँचने का प्रयास करेंगे जितने भी आसपास लोग हैं बिल्कुल पहुँची और मिल जुल करके करेंगे तो कुछ ना कुछ तो होग आई होगा और कुछ ना कुछ क्या बहुत कुछ होगा जिस दिन जनता जाग जाती है तो बहुत कुछ होता है सब कुछ सीटे खाली है सब कुछ है आपका लेकिन बस क्या है हम लोग सोय हुए हम लोग सोय हुए है इस वज़ा से चीजे डिले होती चली जाती है सर गोरकों से आज रात में चली आप महें सर और आपको कुछ बताएंगे कुछ विशेश बात हैं युवा पिड़ी भाई ये आपकी भवनाओं को जादा बेहतर से नमस्कार साथियो देखिये कोशिस तो जारी है और पहली बार तो कोशिस इस तरीके चारी हो भी नहीं रही है बहुत लोग के लिए तो भी आदत की बात बन चुकी है कि एक्जाम डिले होने ही है और ये सारी कंडिसन्स हरकते ऐसे चलते रहेंगी धरने पर धरने चलते रहेंगे तो हमारा मकसद यह है कि हमको अपने पुराने जो रह चुके हैं पूरवज उनसे सीखना भी चाहिए कि आजादी एक बार दिये गए धरने से नहीं मिली थी या किसी भी चीज के लिए उसके लिए आपको पूरा ठिकर रहना पड़ता है अंतिम चलर तक निडर हुए बिना अपने हक के लिए लड़ते रहना होता है पहुत बार कई बार हम बीम सर और पूरी संस्था से कई न कई लोग जब भी कुछ धरने की बाते चल नहीं होती हैं पहुंचते हैं और बात बसके वाल यही बताई ही जाती है कि कब डेट आप लाएंगे कमसका में कलेंडर दे दीजिए एक डेट दे दीजिए जिससे हम अपनी तयारी का माइंसेट कर सकें कि इस मंद तक हमको अपने प्रिप्रेशन कर लेनी हैं हम उसके तयार है क्या आप म 20 साल से भले में तयार हम बैठे निकर इसके लिए तयार नहीं कि आम नौमबार में तुरन पेपर करा दो एक महने बात कहने मतलब आप समय तो कम से कम फिक्स करके बताईए तो एक बात और कोसिस कांटीन हमारी जारी है जब भी कोई इस तरीके की कंडिशन होती है कि हमको आ चा데 हम जर्लोग मैं जो भी नजदी की लोग जो हो वह मन में थोला सट थांके बार आजये जो यहां से आ सकते वह को सब देने की कोशिस करेंगे दूसरी चीज जो बहुत दूर है उत्तरपदेश में प्रयागराज सिछ्चाशिवर आयोग से बहुत दूर है उनके लिए भी हमारी यह अपील रहेगी कम से कम जब हम वीडियो के थुरू आपको ऑनलाइन के थुरू वहां मौझूद रहेंगे तो कम ऑनलाइन के थुरू भी आप जुड़े ग्यारा बज़े के बाद ऑनलाइन हम लोग की कांटिनू चलिएगा तो ऑनलाइन के थुरू उपाध्यक्ष मंत्री सीम सब सब तक बाते पहुंचती हैं उनको छोड़ाने जाता तो जो बहुत दूर है उनसे हमारी अपील यह होगी के वीडियो के थुरू कमेंट के थुरू आप जुड़ें बोलें कुछ ना कुछ बाते कहते रहें अपनी है और जो आफ लाइन आ सक एकते हैं बाकी हम हर जगां खड़े हुए हैं और किसी भी condition में खड़े ऊफे नटी निकालने के लिए खड़े थे जाड़ सी कई बार न्यूश्पेपर में अकबार में खबरे निकलती हैं कि हमारे उत्तरप्रदेश की सीम योगी आदित नाज जी ने कहा है कि जो भी रुकी हुई भरतियां हैं उन पर जल्द से जल्द क्रिया आगे बढ़ाई जाए कुछ ना कुछ चीजें उसको निकालके भरतियां क है और अब यूपी जिससे सबको पता होगा यूपी पीसीएस का जो एक्जाम होने वाला है हमारा या आरो यारो के लिए बाते चल रही हैं कि दो दिन में क्यों पेपर करा रहे हैं वो एक समय अक्टूबर में होगा फिर आए दिसंबर में होगा अब कुछ चीजें करें द सब्सक्राइब होना चाहिए और फिर उसके साथ अपनी बातों को रखेंगे अंत में यही कि यह स्लोगन तो है आओ स्कूल चले हम लेकिन दसा हो गई कि आओ आयोग चले हम ठीक है क्योंकि आयोग पहुंचें बच्च सिक्षक भढ़ती हो तब ना बच्चों के लिए स्लो चले हम आए जब मास्टरें ना रहेगा तो स्कूल जा करके का करेंगे तो सरकारी स्लोगन ही है आओ स्कूल चलें बस उसको हमने बदलके कर दिया है आयोग चलें अपने हक्री लड़ाई के लिए तो एक बार करना होगा जय हम्द्द जय भारत